अमेजॉन प्राइम पर आई वेब सीरीज Tandav को लेकर देश भर में तांडव जारी है। Tandav web series के एक दृश्य को लेकर शुरू हुए विवाद के मामले में इसके निर्माताओं पर न सिर्फ एफआईआर दर्ज हुई है, बल्कि चारों ओर से इन्हें आलोचनाओं का सामना करना पड़ रहा है। इस सीरीज में हिंदू देवताओं के चित्रण को लेकर विवाद खड़ा हो गया है, जिसके बाद इसके मेकर्स ने कहा कि अगर गैर इरादतन तरीके से इससे लोगों की भावनाएं आहत हुई हैं तो वे बिना शर्त माफी मांगते हैं। हालांकि इस मामले पर कंगना रनौत ने सीरीज के मेकर्स पर सीधा हमला बोला है और पूछा है कि क्या अल्लाह का मजाक बनाने के लिए हिम्मत है उनमें। भाजपा नेता कपिल मिश्रा के ट्वीट को शेयर कर कंगना रनौत ने लिखा, माफी मांगने के लिए बचेगा कहां, ये सीधा गला काट देते हैं, जिहादी देश फतवा निकाल देते हैं। लिब्रो मीडिया वर्चुअल लिंचिंग कर देती है, तुम्हें न सिर्फ जाने से मना कर दिया जाएगा बल्कि उस मौत को भी जस्टिफाई किया जाएगा। बोलो अली अब्बास जफर है हिम्मत अल्लाह का मजाक उड़ाने की। इससे पहले भाजपा नेता कपिल मिश्रा ने ट्वीट किया था, अली अब्बास जफर जी कभी अपने मजहब पर मूवी बनाकर माफी मांगिए, सारी अभिव्यक्ति की आजादी हमारे ही धर्म के साथ क्यों, कभी अपने एकमात्र इष्ट का भद्दा मजाक उड़ाकर भी शर्मिंदा होइए, आपके अपराधों का हिसाब भारत का कानून करेगा, जहरीला कंटेंट वापस लीजिए, Tandav को हटाना ही पड़ेगा। दरअसल Tandav के निर्देशक अली अब्बास जफर ने हमारी ओर से गंभीरता के साथ माफी कैप्शन के साथ बयान ट्वीट किया और इसे Tandav के कास्ट एवं क्रू की ओर से आधिकारिक बयान बताया गया। इसमें कहा गया कि Tandav की टीम सीरीज पर दर्शकों की प्रतिक्रियाओं पर करीबी नजर रख रही है। बयान में कहा गया, आज एक चर्चा के दौरान सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय से हमने बात किया कि उन्हें वेब सीरीज से विभिन्न पहलुओं को लेकर बड़ी संख्या में शिकायतें और अर्जियां मिली हैं, जो इसकी सामग्री द्वारा लोगों की भावनाओं को आहत करने संबंधी गंभीर चिंताओं की ओर आशंकाओं के बारे में है। इनमें कहा गया, इनके निर्माता और कलाकारों का किसी व्यक्ति, जाति, समुदाय, धर्म की भावनाओं या धार्मिक आस्थाओं को आहत करने या किसी संस्था, राजनीतिक दल अथवा व्यक्ति का अपमान करने का कोई इरादा नहीं था। Tandav की पूरी यूनिट लोगों द्वारा जताई गई चिंताओं पर संज्ञान लेती है और यदि इससे गैर इरादतन तरीके से किसी व्यक्ति की भावनाओं को चोट पहुंची है तो हम बिना शर्त माफी मांगते हैं।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।